वो जैक को चला गया, सबमिट हो गया, तो उसको सुधारने में आपका पसीना निकल जाएगा, तो आपका जो ये फॉर्म है वो पूरा कैंसिल हो जाएगा। ये दोनों पर तो मैं हंड्रेड में हंड्रेड लाते हुए बहुत सारे बच्चों को देखा हूँ। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करते हैं और फिर फंस जाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आप सभी को बेसब्री से इंतजार था कि झारखंड बोर्ड का रजिस्ट्रेशन और एग्जाम फॉर्म कब भराएगा। फाइनली एग्जाम फॉर्म और रजिस्ट्रेशन भराना शुरू हो चुका है झारखंड बोर्ड क्लास नाइन्थ का, और बाकी क्लासेस का भी, जैसे क्लास एट का एग्जाम फॉर्म शुरू हो चुका है और क्लास इलेवन, टेन, ट्वेल्व का बहुत जल्द नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ का एग्जाम फॉर्म और registration form भरने सीखेंगे। स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को मैं बताऊंगा, अच्छी तरीके से वीडियो को देख लीजिएगा, गलती नहीं करना है। अगर आप गलती करते हैं तो बहुत बड़ी समस्या में आप फंस सकते हैं, आपका एग्जाम फॉर्म कैंसिल भी हो सकता है अगर आप मिस्टेक कीजिएगा तो। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को पता चल सके कि किस तरीके से फॉर्म भरना है और क्या-क्या मिस्टेक नहीं करना है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करते हैं और फिर, अ, मैसेज करते हैं या कमेंट करते हैं कि सर किस तरीके से सुधारे, गलती हो गया है। भाई सुधारने में बहुत दिक्कत है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि सुधारने का कोई ऑप्शन नहीं है अगर आप अच्छी तरीके से नहीं भरते हैं तो। ठीक है, और लास्ट में हम लोग बात करेंगे कि registration form या एग्जाम फॉर्म में कितना फी लिया जाएगा, लेट फाइन क्या होगा, हम लोग वीडियो के एंड में बात करेंगे। तो देखिए, Jharkhand board, Jharkhand academic council Ranchi, student information sheet for secondary registration session 2024 to 2026 and class 9th examination 2025। यानी कि अभी जो बच्चे क्लास नाइन्थ में है उनका क्लास टेंथ का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। 2026 में वे क्लास टेंथ का बोर्ड एग्जाम देंगे, उसका भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और साथ में क्लास नाइन्थ का जो 2025 में आप लोगों का क्लास नाइन्थ का एग्जाम होने वाला है उसका एग्जाम फॉर्म भी भराएगा। एक ही इंफॉर्मेशन शीट में दोनों काम हो जाएगा क्योंकि सब चीज तो सेम ही रहेगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले इसको आप लोग देखिए, to be filled using black ball point pen only, यानी कि इसको बॉल, बॉल पॉइंट पेन से ही भरना है ब्लैक कलर का। ठीक है, आप जेल पेन यूज नहीं कर सकते हैं। जेल पेन जैसे कि, अ, पेज के आर पार दिख जाता है, वो पेन यहाँ पर यूज नहीं करना है। और यहाँ पर रेगुलर और प्राइवेट दोनों कैंडिडेट के लिए ये फॉर्म है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले code and name of institution, तो यहाँ पर आपको कोड देना पड़ेगा, स्कूल का कोड, स्कूल का कोड होता है, आप स्कूल में पता कीजिएगा, पता चल जाएगा। जैसे कि मैं जिस स्कूल में क्लास नाइन टेंथ पढ़ा था वहाँ पर चौदह जीरो तिरपन था कोड मेरा, तो आपका भी होगा। और यहाँ पर इधर आपको स्कूल का नाम लिखना है, ठीक है। और कोशिश कीजिएगा सुंदर सुंदर अक्षरों में लिखने का, कैपिटल लेटर में लिखने का, ताकि कहीं पर भी कोई भी गलती ना हो। उसके बाद देखिए पहला यहाँ पर नेम ऑफ स्टूडेंट, यहाँ पर आपको आपका नाम लिखना है इंग्लिश में कैपिटल लेटर में, बड़ा अक्षर में, ठीक है, सुंदर सुंदर। जैसे कि अगर आपका फॉर एग्जांपल आपका राम कुमार नाम है तो यहाँ पर राम इस तरीके से राम, आपको ब्लैक पेन यूज करना है। मैं यहाँ पर रेड कर ले रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और एक डब्बा छोड़ देना है टाइटल से पहले, ठीक है। आपका नाम और टाइटल के बीच में एक डब्बा छूटेगा, उसके बाद नीचे यहाँ पर या यहाँ पर लिखना है आपको कुमार, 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 इस तरीके से। और अगर, अगर आपका इसके बाद भी राम कुमार गुप्ता, राम कुमार सिंह इस तरीके से रहता है तो और एक डब्बा छोड़कर आगे यहाँ पर आप सिंह या गुप्ता या जो भी है वो लिख सकते हैं। अगर नहीं है तो बस इतना रहने देना है। अगर एक लाइन में नहीं लिख पाते हैं तो दूसरा लाइन भी दिया हुआ है, ठीक है, दो लाइन यूज कर सकते हैं आप। देखिए next date of birth, date of birth ज़्यादातर बच्चों का यहीं पर मिस्टेक होता है। और बच्चे अब तक जितने भी, अ, मुझसे कांटेक्ट में कांटेक्ट किए हैं कि गलती हुआ है, ज़्यादातर यहीं पर डेट ऑफ बर्थ में, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ बताइए, आप लोगों का आधार कार्ड में कुछ और रहता है डेट ऑफ बर्थ, आपका जन्म प्रमाण पत्र में कुछ और रहता है, स्कूल में आप कुछ और दिए हुए हैं, और आप यहाँ पर फॉर्म जब भरते हैं तो कुछ और ही भर देते हैं। आप पता कर लीजिए कि आप जन्मे कब हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सही सही भरना है। यहाँ पर जो आप भरिएगा वो लाइफ टाइम आपका रह जाएगा। और यहाँ पर एक बार गलती हो गया उसके बाद सुधारने के लिए आप अगर दौड़िएगा तो बहुत मुश्किल है। साफ साफ फॉर्म में लिखा हुआ है कि सुधार नहीं होगा। और सुधार करने के लिए मैं बहुत बार गया हूँ जैक ऑफिस, लेकिन बहुत दिक्कत है, ठीक है। कहा जाता है कि आप आधार कार्ड ही सुधार लीजिए या आप जो है बाकी सुधार लीजिए, बहुत दिक्कत होता है। तो सोच समझ कर भरिएगा, यहाँ पर गलती कीजिएगा तो जिंदगी भर आपको पछतावा होगा, जिंदगी भर के लिए आपका यहाँ पर टैग लग जाएगा। आधार कार्ड सुधर जाता है, सब कुछ सुधर जाता है, इसको सुधारने में आपका पसीना निकल जाएगा, इसलिए इसको सोच समझ कर भरिएगा, ठीक है। और एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है एक तीन दो हजार बारह, एक तीन दो हजार बारह के बाद का डेट ऑफ बर्थ अगर आप इसमें भरते हैं तो यह आपकी जिम्मेदारी है, आपका जो फॉर्म है वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। साफ साफ नोटिस में लिखा हुआ है, जो मैंने परसों दिन वीडियो अपलोड किया था उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि एक तीन दो हजार बारह के बाद अगर आप इसके बाद का डेट ऑफ बर्थ यहाँ लगाते हैं तो आपका जो फॉर्म है वो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा और इसकी जिम्मेदारी छात्र और स्कूल पर होगा, ठीक है। तो इसको ध्यान देना है। अगर डेट ऑफ बर्थ इसके बाद का भी आपका आ रहा है तो इससे पहले का ही लगाना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ भरने से पहले स्कूल में टीचर से और घर में अपने गार्जियन से बात जरूर कर लीजिएगा आप। देखिए नेक्स्ट जेंडर, यहाँ पर सिंपल है ये सब, तो लड़कों के लिए मेल, फीमेल के लिए लड़की। उसके बाद देखिए दिव्यांग, दिव्यांग यहाँ पर अगर आपका बॉडी पूरा फिट फाट है, सब चीज़ ठीक है, वेल स्ट्रॉन्ग है आप, तो नन में कर देना है। अगर आप ब्लाइंड है, अंधे हैं, डीफ हैं, डम्ब हैं या अदर कुछ हैं तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट कास्ट, यहाँ पर आपका कास्ट मेंशन करने से जनरल है, एससी है, एसटी है, B C one, B C two, आपका बनता है कास्ट सर्टिफिकेट तो ही यहाँ पर क्लिक करना है, अदरवाइज आपको जनरल में क्लिक करना है, ठीक है। बस टिक कर देना है इस तरीके से। उसके बाद देखिए next seven number religion, religion में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका जो भी है उसको टिक कर देना, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन और अदर यहाँ पर है, बस जैसे हिंदू है तो हिंदू, इस्लाम है तो इस्लाम, इस तरीके से। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नेशनलिटी, ये तो भाई हंड्रेड परसेंट पूरा हंड्रेड परसेंट सबका इंडियन ही होगा, कोई विदेश से तो पढ़ने आया नहीं है, झारखंड में कोई आएगा भी क्यों <laughs> झारखंड में पढ़ने के लिए, तो इंडियन कर देना है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट आधार नंबर, यहाँ पर आधार नंबर बिल्कुल सही सही भरना है, आधार नंबर भी मिस्टेक नहीं करना है, ठीक है। क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा, दोबारा चेक जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए एरिया, यहाँ पर अर्बन और यहाँ पर रूरल और अर्बन, आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं या ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं उसको टिक कर देना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट मदर्स नेम, आपको यहाँ पर आपकी माता का नाम लिखना है। जैसे मैंने बताया ऊपर आपका नाम, नाम और टाइटल के बीच में एक डब्बा खाली रहेगा, वैसे ही यहाँ पर भी एक डब्बा खाली रखना है, ठीक है। यहाँ पर मदर्स नेम, उसके बाद फादर्स नेम, फिर यहाँ पर देखिए कैटेगरी, रेगुलर है या प्राइवेट है। रेगुलर अगर आप पहली बार क्लास नाइन्थ का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको रेगुलर में क्लिक करना है, और यदि आप एक बार क्लास नाइन्थ में फेल हो चुके हैं, दोबारा एग्जाम दे रहे हैं तो आपको प्राइवेट में क्लिक करना है, ठीक है। बस टिक ही करना है इस तरीके से। उसके बाद देखिए नेक्स्ट कम्युनिकेशन एड्रेस, यहाँ पर आपका आधार कार्ड में जो रहेगा सेम टू सेम यहाँ पर छाप देना है, ठीक है। आधार कार्ड में जैसे रहेगा पूरा सेम टू सेम यहाँ पर लिख देना है। एक दो तीन, तीन लाइन दिया हुआ है, काफ़ी है। हर एक बॉक्स में आपको कैपिटल लेटर यूज करना है, ठीक है, ताकि साफ साफ दिखे। और आधार कार्ड में अगर गलती है तो आधार कार्ड को भी जल्दी सुधरा लीजिएगा, ठीक है। और जो सही है वो यहाँ पर भरना है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, जो सही है उसको भरना है। यहाँ पर कुछ भी मिस्टेक कीजिएगा तो कोई सुधार का ऑप्शन नहीं है, एक चीज़ मैं आप लोगों को साफ साफ बता दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए नेक्स्ट चौदह नंबर ब्लॉक, आपका जो भी ब्लॉक है, आप जिस ब्लॉक में रहते हैं उस ब्लॉक को यहाँ पर मेंशन कर देना है। फॉर एग्जांपल मेरा सिमडेगा है तो यहाँ पर इस तरीके से सिमडेगा, सिमडेगा, सिमडेगा इस तरीके से आपको लिख देना है, सिमडेगा। उसके बाद देखिए डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट आपको मेंशन करना है। उसके बाद स्टेट, ज़्यादातर लोगों का झारखंड ही होगा तो यहाँ पर झारखंड लिख देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए पिन कोड, आपका जो भी पिन कोड रहेगा उसको यहाँ पर भर देना है। फिर कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर, आपका घर का किसी का भी एक का यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दे दीजिएगा। कोशिश कीजिएगा वैसा नंबर दे देने का जो हमेशा आपके पास रहे, आपके पास मीन्स आपके घर में हमेशा वो, अ, मोबाइल फ़ोन रहे, मोबाइल नंबर रहे। फिर देखिए नेक्स्ट उन्नीस नंबर ईमेल आईडी, आपका ईमेल आईडी है तो यहाँ पर लिख देना है सुंदर सुंदर अक्षरों में। अगर ईमेल आईडी आपका नहीं है तो आप जिस फ़ोन से आप इस वीडियो को देख रहे हैं उसी का ईमेल आईडी दे दीजिएगा। ईमेल में जाइएगा, ठीक है, मेल में जाइएगा, मेल के साइड में तीन चार लाइन इस तरीके से डॉट या लाइन रहता है, उसको क्लिक कीजिएगा, आपका ईमेल आईडी आपको दिख जाएगा, उसको यहाँ पर लिख देना है। किसी का भी दे दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखिए बीस नंबर क्लास रोल नंबर, यहाँ पर आपका स्कूल में क्या रोल नंबर है वो यहाँ पर आपको मेंशन करना है, ठीक है। क्या रोल नंबर है वो मेंशन कर देना है। सेक्शन है तो सेक्शन कर देना है मेंशन, अगर सेक्शन नहीं है, सिंपल है, क्लास एक दो जो भी है सिंपल है, तो इसको कुछ नहीं छेड़छाड़ करना है, इसको खाली डब्बा ही छोड़ देना है। अगर सेक्शन आपके स्कूल में नहीं है तो, या ए आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए नेक्स्ट अगला, अगला बाईस नंबर मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, ये सोच समझ कर भरिएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे अभी भी कभी कभी पूछते हैं मुझसे कि मैं सीबीएसई बोर्ड से पढ़ा हूँ, अब मैं क्लास नाइन टेंथ में आ गया झारखंड बोर्ड, अब मुझे इंग्लिश से लिखना है, ठीक है, इंग्लिश से साइंस लिखना है या मैथ को इंग्लिश से लिखना है, तो क्या मैं लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ? तो आप अभी डिसाइड कर लीजिए, आपको हिंदी में लिखना है, उर्दू में लिखना है, इंग्लिश में लिखना है, बंगाली में लिखना है, उड़िया में लिखना है, आप अभी डिसाइड कर लीजिए, आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, हिंदी में भी लिख सकते हैं, उर्दू में लिख सकते हैं, बंगाली में लिख सकते हैं, उड़िया में भी आप लिख सकते हैं। लेकिन आपको अभी डिसाइड करना पड़ेगा कि आप क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ का एग्जाम हिंदी में दीजिएगा, इंग्लिश में दीजिएगा, सिंपल अभी आप डिसाइड कर लीजिए, ठीक है। तो इसको देख लीजिएगा। वैसे ज़्यादातर बच्चों का तो हिंदी ही होगा, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो सीबीएसई से आए हुए रहते हुए इंग्लिश कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पर language one, language two, additional, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। खासकर ये सेक्शन एडिशनल, एडिशनल ये आपका जो परसेंटेज है वो ज़बरदस्त ऊपर बढ़ा सकता है, ठीक है। इसको आप लोग समझिएगा। पहले हम लोग लैंग्वेज वन देखते हैं। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिया हुआ है लैंग्वेज। इसके अलावा भी लोकल लैंग्वेज भी बहुत सारा है, कोई भी एक लोकल लैंग्वेज आपको लेना पड़ेगा जो आपकी स्कूल में पढ़ाई होता है। ऐसा ना हो कि आप इस, आपका स्कूल में पढ़ाई होता ही नहीं है और आप ले लिए, ऐसा नहीं, आपके स्कूल में पढ़ाई होना चाहिए, ठीक है। कोई एक लैंग्वेज पेपर ले लेना है, जैसे हिंदी ले लिए आप, दूसरा में इंग्लिश ले लिए, या पहला में हिंदी ले लिए दूसरा में उर्दू ले लिए, या पहला में इंग्लिश ले लिए दूसरा में बंगाली ले लिए। ज़्यादातर बच्चों का हिंदी इंग्लिश ही रहता है, कुछ लोगों का आ, हिंदी भी इंग्लिश ऐसा रहता है, ठीक है।
तो आप देख लीजिएगा, कोई भी दो लैंग्वेज पेपर ले लेना है आपको, भाषा, दो भाषा ले लेना है। उसके बाद ये जो है एडिशनल, इसका खेल आप लोग अच्छी तरीके से समझ लीजिए, ठीक है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, संस्कृत ले लेते हैं एडिशनल। लेना बुरी बात नहीं है, अगर आपको संस्कृत में पकड़ है, आपको संस्कृत आता है तो लीजिए, बेशक लीजिए, बहुत बढ़िया है। लेकिन अगर बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिसको संस्कृत कुछ नहीं आता है, धातु रूप नहीं आता है, शब्द रूप नहीं आता है, इतना तक कि वचन भी नहीं आता है, और ले लेते हैं संस्कृत। उसके बाद जस्ट नंबर कितना आता है, चालीस पचास, चालीस पचास, चालीस पचास नंबर आता है और बहुत खुश होते हैं। एडिशनली तो है, पास ही तो होना है भाई। आप, आप, आप सोच नहीं पा रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं बातों को, समझिए। अगर आपका, अगर आपका मैथ कमज़ोर है या इंग्लिश कमज़ोर है या साइंस कमज़ोर है, कोई भी एक सब्जेक्ट कमज़ोर है, ठीक है, तो आप एडिशनल पूरा इजी वाला एडिशनल ले लीजिए। फॉर एग्जांपल आप ले लीजिए योगा, बताइए योगा, जस्ट आपको कुछ योगासन करना पड़ेगा, कुछ योगा के बारे में पढ़ना पड़ेगा, एग्जाम देना पड़ेगा, आराम से आपका नब्बे से लेकर, नब्बे से लेकर सौ नंबर तक आ जाता है योगा में। योगा हो गया आपका, संगीत हो गया, बताइए संगीत अपने टीचर को सुनाइए गाना, अपने सुरीली आवाज़ से टीचर फैन हो जाएंगे, आपको आराम से नब्बे प्लस नंबर दे देंगे। संगीत हो गया, योगा हो गया, उसके बाद आईटी हो गया, ये सब में नब्बे नंबर से ज़्यादा ही आता है नंबर ज़्यादातर लोगों का, ठीक है। तो आप संस्कृत लेकर चालीस पचास लाने से अच्छा है आप योगा ले लीजिए, संगीत ले लीजिए, अगर स्कूल में अवेलेबल है तो, आपके स्कूल में अवेलेबल होना ही चाहिए, ठीक है, अदरवाइज आप नहीं ले सकते। आपके स्कूल में योगा का क्लास होता ही नहीं, आप कैसे ले लीजिएगा, इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। देखिए फ़ायदा क्या होता है, मान लेते हैं आप मैथ में कमज़ोर है, मैथ में सिर्फ चालीस नंबर आ गया या फेल ही हो गए, और एडिशनल आप योगा रख लिए, योगा में आ गया आपका पंचानबे, तो ये जो चालीस आया है मैथ में वो नहीं जुड़ेगा, आपका जो पंचानबे आया है योगा में ये जुड़ेगा, और आपका जो परसेंटेज है वो पूरा आसमान छू जाएगा, बहुत ज़्यादा परसेंट आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि आपका कुछ और ले लिए, जैसे आप ले लिए संगीत, ठीक है, अगर आपको गाना अच्छा आता है संगीत ले लिए तो क्या होगा, संगीत आप सुनाइए टीचर को गाना, अच्छा सा गाना सुना दीजिए, संगीत के बारे में थोड़ा सा टेस्ट भी होगा, रिटर्न एग्जाम भी होगा, उसमें बहुत सारा आ, सारे गामा वगैरह वगैरह बहुत सारा होता है, उसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको। आराम से आपका नब्बे पंचानबे सौ नंबर आ जाएगा। मैंने बहुत सारा एग्जाम्पल देखा है संगीत में, योगा में पूरा सौ में सौ मिलता है, पूरा सौ में सौ मिलता है। तो इस तरीके से लीजिएगा, आपका परसेंटेज पूरा बढ़ेगा। एडिशनल को हल्के में नहीं लेना है, एडिशनल में आप अच्छा सब्जेक्ट लेकर अपना परसेंट बढ़ा सकते हैं। अगर कोई एक सब्जेक्ट में फेल भी हो गए, कमज़ोर भी है, कम नंबर भी आ गया, तो एडिशनल जुड़कर आपका परसेंट पूरा एकदम बूस्ट कर कर रॉकेट जैसे ज़बरदस्त ऊंचा बढ़ जाएगा, ठीक है। बहुत सारा एग्जाम्पल है, कई तो आ, मेरे नज़रों के सामने, ठीक है, मेरे जान परिचित में बहुत सारे लोग इजी वाला एडिशनल पेपर लेकर बहुत ज़्यादा ज़्यादा नंबर ले आए हैं। मुझे इसका आइडिया ही नहीं था, नहीं तो मैं भी ले आता। आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ, अभी समय है, आप सोच समझ कर लीजिएगा, ठीक है। बस कंडीशन ये है कि आपके स्कूल में क्लास होना चाहिए आईटी का, या होम साइंस ले लीजिए, ज़्यादा हार्ड नहीं रहता है होम साइंस। एडिशनल पर मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बना रखा है काफ़ी डिटेल में कि आप किस तरीके से एडिशनल, एडिशनल सब्जेक्ट चूज कीजिएगा, क्या क्या एडिशनल सब्जेक्ट रहता है, ठीक है। चलिए इसको एडिशनल सब्जेक्ट सोच समझ कर भरिएगा, आपका परसेंटेज बढ़ाएगा। देखिए नेक्स्ट यहाँ पर space for students photograph, students photograph यहाँ पर आपको लगाना है और तीन महीने से ज़्यादा पुराना फोटो नहीं लगाइएगा, क्योंकि अभी आप जो एज में है वो टीनेजर है, आपका ये चेहरा, आपका शरीर बहुत बदलता है, तो तीन महीने से ज़्यादा फ़ोटो नहीं होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप दो साल पुराना लगा दिए, अब आपको कोई पहचान ही नहीं रहा जब आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तीन महीने से पुराना फोटो नहीं होना चाहिए, अभी खिंचा लीजिएगा ताज़ा ताज़ा। उसके बाद देखिए यहाँ पर स्पेस फॉर स्टूडेंट सिग्नेचर, यहाँ पर आपका साइन लगेगा। आप हिंदी में, इंग्लिश में, उर्दू में, बंगाली में, जिस लैंग्वेज में करना चाहते हैं कर सकते हैं, बस आपका नाम साफ साफ दिखना चाहिए, आपको स्टाइल नहीं मारना है। फॉर एग्जाम्पल राम कुमार नाम है तो राम करके एम कर दिए, इस तरीके से राम कुमार हो गया, इस तरीके से आपको स्टाइल नहीं मारना है, ठीक है। आपको आपका पूरा नाम लिखना है ताकि पूरा साफ साफ वो दिखे। उसके बाद नीचे यहाँ पर पेरेंट्स का सिग्नेचर करा देना है, पेरेंट्स जैसे सिग्नेचर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं उनमें। उसके बाद यहाँ पर दो जगह है, यहाँ पर आपको कुछ नहीं भरना है, ये आपके स्कूल वालों के लिए ही, स्कूल के टीचर यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट, इसको आप लोग समझिएगा, यहाँ पर हम लोग पूरा नहीं लेकिन छः सात, छः और सात ये दो नंबर हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखिए seven number, get printed of your checklist from school and look at your details very carefully, inform HM immediately if there is any mistake. आप जब ये फॉर्म को भर के दीजिएगा, ये फॉर्म आप भर के दीजिएगा स्कूल में, तो स्कूल के टीचर यानी कि जो कंप्यूटर ऑपरेटर हैं वो पूरा का पूरा डिटेल आपका जैक को ऑनलाइन भेज देंगे। उसके बाद जो डिटेल जैक को जाएगा उसका फोटोकॉपी आपको दिया जाएगा। अगर नहीं दिया जाता है तो आपको मांगना है फोटोकॉपी, फोटोकॉपी यहाँ पर मिलना है, ठीक है, देना है। फोटोकॉपी को आप चेक कीजिएगा अच्छी तरीके से, उस प्रिंटेड पेज को पूरा चेक करना है, एक एक लाइन को आप आ, छोड़ मत दीजिएगा, क्योंकि बहुत बार ऐसे होता है कि आप बिल्कुल सही सही फॉर्म भरे हैं, बिल्कुल सही सही फॉर्म भरे हैं और जो कंप्यूटर ऑपरेटर है उससे गलती से गलती हो गया, हो जाता है गलती से मिस्टेक बेटा, गलती से हो कुछ हो गया और आपका डेट ऑफ बर्थ या आपका नाम या आपके पेरेंट्स का नाम या एड्रेस में या फ़ोन नंबर में या आधार नंबर में कहीं पर भी कुछ मिस्टेक हो गया गलती से, और आप बिना देखे दोबारा जब आपको चेक करने के लिए दिया जाएगा, बिना देखे आप ओके कर दिए तो जैक को वो चला जाएगा। और एक बार जैक के पास वो चला गया फिर सुधारने का कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है, सुधारने का कोई ऑप्शन नहीं। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है सात नंबर में देखिए, no correction will be allowed once exam form is submitted online. एक बार एग्जाम फॉर्म सबमिट हो गया तो सुधारने का कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। सुधारने में आपका पसीना निकल जाएगा, बहुत दिक्कत होता है, पूरा लाइफ आपका जैसे यहाँ पर रहेगा उसी तरीके से कट जाएगा। इस बात को ध्यान में रखना है। और जो मैंने बताया कि डेट ऑफ बर्थ एक तीन दो हज़ार बारह, एक तीन दो हज़ार बारह के बाद का अगर आप देते हो तो आपका फॉर्म ही कैंसिल हो जाएगा, इसलिए इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ सही भरना है, सोच समझ कर भरना है। अपने पेरेंट्स से स्कूल में एक बार जरूर बात कर लीजिएगा। बहुत सारे बच्चों का ऐसा होता है कि स्कूल में क्या है पता ही नहीं उनको, आधार कार्ड में अलग रहता है और प्रॉब्लम हो जाता है, तो इसको आप लोग सोच समझ कर भरिएगा, ठीक है। और समय रहते फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि आ, बाद में आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। विलंब दंड लगभग पाँच सौ से लेकर हज़ार रुपये तक रहता है। तो देखिए हम लोग बात करते हैं कितना आपको फॉर्म और मतलब फी कितना लगेगा फॉर्म भरने में। तो देखिए ये सभी स्कूलों में अलग अलग है, किसी स्कूल में पाँच सौ है, किसी स्कूल में आपका हज़ार रुपया है, किसी स्कूल में बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार तक लिया जाएगा। अब आप बोलेंगे कि बोर्ड तो एक ही है झारखंड बोर्ड, फिर इतना अलग अलग क्यों? तो झारखंड बोर्ड एक लिस्ट जारी कर देता है इतना रुपये लेना है, लेकिन स्कूलों वाले स्कूलों में ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर लिया जाता है। ये सब स्कूल में अलग अलग है, किसी में बढ़ा कर नहीं लिया जाता है, किसी में बढ़ा कर लिया जाता है, ठीक है। इस बार मतलब इस बार अगर वो लिस्ट मुझे मिलेगा तो आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगा। और दो साल पहले इस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल हुआ था, उसके बाद कुछ कम किया गया था फ़ी को, लेकिन इस बार देखते हैं क्या क्या आप लोग कमेंट कीजिएगा आपके स्कूलों में कितना कितना लिया जा रहा है एग्जाम फॉर्म और registration class नाइन्थ का, ठीक है। आप लोग कमेंट कीजिएगा, सब लोग कमेंट कीजिएगा और दूसरा का भी कमेंट देखिएगा, पता चलेगा आप लोगों को कितना लिया जा रहा है, ठीक है। और अगर मुझे वो लिस्ट मिलेगा जैसे कि मैंने कहा तो आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगा कि कितना फ़ी है ओरिजिनल झारखंड बोर्ड का। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मिस्टेक नहीं कीजिएगा, नहीं तो आप बहुत बड़े चक्कर में फंस सकते हैं। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि कोई भी कुछ भी गलती ना करे। समय रहते भर लीजिए, नहीं तो फिर आपको एक्स्ट्रा पाँच सौ से हज़ार रुपये या पंद्रह सौ भी हो सकता है एक्स्ट्रा चार्ज, जितना मन करे उतना ले लेंगे स्कूल में, तो एक्स्ट्रा चार्ज से बचिएगा। समय रहते फॉर्म भर लीजिए और बोर्ड एग्जाम का तैयारी कीजिए। बहुत जल्द आप लोगों का रूटीन भी आने वाला है और मॉडल सेट भी आने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, आप लोगों के लिए मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करने वाला हूँ, अपलोड कर भी रहा हूँ, ठीक है। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।